हेलो फ्रेंट्स विल्काम बेक टू माई चनल आयोप रेलापस लिफाइन धीस सीमान अने में राचिंग एसेम लाइब तो फ्रेंट्स आभी मैं हूँ ज़ाडगाम राजबाडी के सामने आप लोग देख पा रहे हो मेरे पीछे और यह है ज़ाडगाम राजबाडी टूरिस कंप्लेक्स आप लोग देख पा रहे हो तो फ्रेंट्स आज मैं जा रहा हूँ चिल्की गड़ कोनगदूरा टेंपल घूमने के लिए और चिल्की गड़ कोनगदूरा टेंपल आप लोगों को पूरे एक्स्प्लोर करके दिखाऊंगा तो आइप लोगों को यह वीडियो बहुत अच्हा लेगा और अच्छा लगातों एक लाइक कर दिना चाल्यमन कर दिना और अपने दोस्तों के साथ भी कर सायर करना और मेरे चनल में नुह हो तो मेरे चनल को सब्सक्रीब करके बेर ऐक्वन प्रेस कर लेना So let's go तो friends let's go to chilki gorr kanadu bas temple Friends भिलाल अभी में हूँ old座र्डाम में और मेरे right side है old座र्डाम पैट्रल पाम Almost time एही से मैं अपना bike refill करता जड़ग्राम से चिल्की गड़ कनदिरो टेंपल का टोटाल डिस्टेंस से 14 किलो मिटर और ये डिस्टेंस कोभर करने में आप लोगो टाइम लेएगा 25 तो 30 मिनिट्स तो फ्रेंड्स यहां से राइट लेना होगा और ये रोट सिधा जा रहा है लोधा सुली और मुझे राइट साइट जाना होगा अगर आप लोग मेरे ओल्ड वीडियोस देखे होंगे तो मैं ये रोट बहुत बार किया है तो फ्रेंड्स फिलाल मैं भी पहुंच गया हूँ जांबोनी फ्रेंज की एरिया में और मेरे चारे तरफ जैंगल ही जैंगल है जैंगल बहुत ही खुबसूरत लग रहा है अभी मेरे पीछे मेरे बाइक आप लोग देख पा रहे हो तो चलो आगे का जानी कॉंटिनु करत है तो फ्रेंड्स फाइनल मैं पहुंच गया हूँ चिल्की गॉर्ट कॉनदुर का में गेट तो आंदर का सीन क्या है आप लोगों को मैं पूरा एक्सबर करके दिखांगा तो लेट्स गो वाव सो ब्यूटिफूल और राइट साइट एक लॉच है अगर आप लोग बाहर से आते हो तो यहां पर रुख सकते हो यह देखो फ्रेंड्स उपर लिखा है चिल्की गॉर्ट कॉनदुर का मंदीर जो कि बैंगली में लिखा है चलो अभी एंट्री करते हैं बहुत दिनों के बात मैं चिल्की गॉर्ड कॉनदुर टेंपल आया आज आप लोगों को पूरा एक्स्प्लोर करके दिखाऊंगा यहां पर पार्किंग है और यहां पर बाइक पार्क करना पड़ेगा कि धर पार्क करूं चलो इधर ही पार्क करते हैं कि यहां पर थोड़ा छाओ है इसलिए मैंने यहां पर पार्क किया प्रेंड्स यह है यहां का पार्किंग एरिया जो आप लोग देख पारे हो अभी और यह है मेरे पीछे होटेल जहां पर आप लोग खाना खास सेक्सते हों तो चलो अभी चलते हैं मैं एंट्री कर चुका हूँ मंदिर के एरिया के अंदर तो अभी चलो चलते हैं और अंदर का सीन क्या है वह आप लोगों में दिखाऊंगा फ्रेंड्स आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लग रहे हैं तो एक लाइक कर देना तो फ्रेंड्स आज बहुत लोग आये हैं चिल्की गॉट कर लोगों को टेंपल घूमने के लिए आप लोग देख पारे हो मेरे पीछे काफी आंदर तेक जाना होगा यह रास्ते से तो फ्रेंड्स सामने आप लोग देख पारे हो यह है चिल्की गॉट करनकदूरगा टेंपल रियली इस लुकिंग भेरी नाइस और फ्रेंड्स यह सब दुकान से आप लोग फुजा के सामान खरी सकते हों तो फ्रेंड्स यह है फ्रेंड्स करनकदूरगा टेंपल यहां के जो राजा थे वो यह टेंपल का इस्ताफन किया था जो की बहुत साल पहले और उसके बात अभी यह दूरगा मा की नया टेंपल बनाया गया है तो फ्रेंड्स फिलाल अभी में जा रहा हूँ दूलूंग रिभार के सामने जो की सामने हैं आप लोगों को में दिखाऊंगा यहाँ पर एक चेयर बेनाया गया है यहाँ पर आप लोग बैठके अराम कर सकते हों राम कर रहते हैं पर तरिख समय को आप लोगा एंड्स में प्रेंट्स मेरा तो अभी नदी देखना तो हो गया तो अभी चलते हैं और आप लोग को दिखाते हैं क्या क्या है अभी अच्छा लग रहा है तो प्लीज एक लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी श्यार कर देना वाव सो ब्यूटिफूल कितना ब्यूटिफूल लग रहा है तो मेरा घूमना हो गया है तो चलो अभी चलते हैं और इधार है बोटिंग एरिया तो फ्रेंट्स अगर आप लोग यहां पर बोटिंग करना चाहते हो तो तो आप लोग को पे करना पड़ेगा पार हेट 20 रूपीज और फ्रेंट्स यह है मंदिर के सामने एक छोटा सा पर्क जो की बहुत ही घुपसूरत है प्रेंट्स मेरा घुमना हो गया कॉनकदुर्वा टेंपल में और अगर आप लोग को यह वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कर देना और आपने दोस्तों के साथ भी स्यार कर देना और मेरा चनल में नहीं हो तो मेरे चनल को सब्सक्राब करके विल आकन प्रेस कर देना सो मिलते हैं नेक्स वीडियो पर बाइ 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 शीये अगें